आज हम बनाएंगे dhaba style sev tamatar ki sabji। जब आपके घर में कोई भी सब्जी, हरी सब्जी ना हो तो आप इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हो और खाने में यह बहुत ही टेस्टी लगती है sev tamatar ki sabji। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ कप रतलामी सेव लिए हैं। आप चाहे तो कोई भी सेव ले सकते हो। और इस जो सेव है इसकी सब्जी ना बहुत ही टेस्टी लगती है, इसलिए आप इसी सेव की सब्जी बनाइए। तो यहाँ पर मैंने गैस पर ना कढ़ाई रखी है, इसमें हम डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून ऑयल। यदि आप घी में बनाना चाहते हो तो इसमें भी आप बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं ऑयल में बना रही हूँ। इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, एक टेबलस्पून राई और थोड़ा हींग, और इसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्च। इन सभी को चटकने के बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक को एक टेबलस्पून दरदरा कूट कर डालना है। इससे काफ़ी बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है इस सब्जी में। और इसे थोड़ा देर पका लेते हैं। थोड़ी देर बाद देखिए लहसुन अदरक है अच्छे से पक चुके हैं। इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने ग्राइंडर जार में पीस लिया है, इसको भी डालकर थोड़ा देर पका लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर और इसको भी डालकर ना हमें थोड़ा पका लेना है। इसके बाद हम इसमें नमक डाल देते हैं। नमक को डालकर दो से तीन मिनट इसे पका लेना है। दो से तीन मिनट बाद देखिए सभी मसाले है जो है वो अच्छे से पक चुके हैं और इसे ना चम्मच से इस तरह से मिक्स कर लेना है। अभी हम इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून तीखा लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक चौथाई टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून गरम मसाला और हाफ टेबलस्पून इतना भुने जीरे का पाउडर। इन सभी को डालकर ना हमें दो से तीन मिनट पका लेना है सभी मसाले को। और यहाँ पर देखिए ये जो सभी मसाले हैं वो अच्छे से पक गए हैं। इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून मलाई और मलाई को डालकर ना हम इसे थोड़ा देर पका लेते हैं। थोड़ी देर बाद देखिए ये जो मसाले हैं वो सभी अच्छे से पक चुके हैं। मसाले से ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ कप पानी। पानी को डालकर ना हमें इसमें अच्छे से उबाल आने देना है ग्रेवी में। और यहाँ पर देखिए ग्रेवी में जो है वो अच्छे से उबाल आ गया है। ग्रेवी देखिए कैसे गाढ़ी गाढ़ी बनी है। इस तरह से हमें ग्रेवी को पकाना है। और इसे ना अभी हम डाल देते हैं। ये जो सेव हमने रखे हैं इसको डाल देते हैं और इसमें हम डालेंगे अभी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और यहाँ पर ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म sev tamatar ki sabji बनकर रेडी हो गई है। इसे अभी हम सर्व करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बनाए हैं, पराठे बनाए हैं गेहूं के आटे के, इसके साथ हम सर्व करेंगे। और इधर मैंने सलाद रखा है, टमाटर प्याज, इसको मिक्स करके ना मैंने सलाद बनाया है। और इधर अभी हम सब्जी डालेंगे सेव की। देखिए बहुत ही बढ़िया सी यह सब्जी बनी है, खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है, यम्मी डिलीशियस टेस्टी। इसे आप लंच डिनर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। देखिए बहुत ही बढ़िया सी यह सब्जी बनी है, बहुत ही टेस्टी लगती है यह सब्जी। आप लोग इस तरह से ज़रूर से बनाइएगा sev tamatar ki sabzi। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ और एंजॉय कीजिएगा ये sev tamatar की गर्मा गर्म सब्जी। आप इसे लंच, डिनर या तो फिर बच्चों के टिफ़िन में भी बनाकर दे सकते हो।